नमस्कार, मैं रोहित, आप देख रहे हैं Bihari kalam. भोजपुरी गायक और अभिनेता पवन सिंह ने पश्चिम बंगाल की आसनसोल लोकसभा सीट से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार के तौर पर चुनाव लड़ने से रविवार को मना कर दिया। भाजपा ने बीते शनिवार को ही पवन सिंह को इस सीट से उम्मीदवार बनाया था। इसको लेकर आज पवन सिंह ने कहा कि समय बताएगा कि वह आगामी लोकसभा चुनाव लड़ेंगे या नहीं। हालांकि भाजपा अध्यक्ष jpnadda से मुलाकात के बाद मीडिया से बात करते हुए पवन सिंह ने इस सवाल को टाल दिया कि उन्होंने यह निर्णय क्यों लिया। हम बताते चलें, पवन सिंह को पश्चिम बंगाल के आसनसोल से भाजपा ने उम्मीदवार बनाया था, लेकिन उन्होंने घोषणा की कि वह अपनी उम्मीदवारी पर विरोध के बाद चुनाव नहीं लड़ेंगे। पवन ने नड्डा से मुलाकात के बाद मीडिया से कहा, मैंने पार्टी अध्यक्ष से बात की, भविष्य में जो भी होगा अच्छा होगा। जब पवन सिंह से यह सवाल किया गया कि क्या वह आगामी लोकसभा चुनाव लड़ेंगे, इस पर उन्होंने कहा, यह तो समय ही बताएगा, अगर कुछ होगा तो मैं आपके साथ साझा करूंगा, इसे अभी रहने दीजिए। हालांकि इस दौरान उन्होंने ये बताने से इनकार कर दिया कि किस वजह से उन्होंने यह फैसला लिया। गौरतलब है कि वर्तमान में बंगाल की आसनसोल लोकसभा सीट से तृणमूल कांग्रेस के शत्रुघ्न सिन्हा सांसद हैं। पवन सिंह के इस फैसले के बाद तृणमूल कांग्रेस ने भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा था कि उन्होंने चुनाव प्रचार अभियान शुरू होने से पहले ही सीट छोड़ दी। आसनसोल से बीजेपी का टिकट मिलने के बाद पवन सिंह ने सोशल मीडिया मंच पर यानी एक्स पर लिखा था, भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व का दिल से आभार प्रकट करता हूं। पार्टी ने मुझ पर विश्वास जताते हुए मुझे आसनसोल सीट से उम्मीदवार घोषित किया, लेकिन किसी कारणवश मैं आसनसोल से चुनाव नहीं लड़ पाऊंगा। आप बने रहे हर अपडेट के लिए Bihari kalam पर। फेसबुक पर करें तो फॉलो, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। नमस्कार।